क्या आप भी अपनी LinkedIn profile पर वेरीफाइड बैज चाहते हैं और इस पेज के फ़ायदे क्या हैं ये जानना चाहते हैं? तो दोस्तों मेरा नाम है इमरान और आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि LinkedIn के वेरीफाइड बैज के फ़ायदे क्या हैं और आप इसको कैसे फ्री में हासिल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहले मैं आपको इसके फ़ायदे बता दूं। तो वैसे तो यार ऐसे कोई फ़ायदा नहीं है कि आज आप ये वेरीफाइड बैज लगाएंगे कल को आपको कोई एलोन मस्क हायर कर लेगा या सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट में आपको हायर कर लेगा कि आपके पास वेरीफाइड बैज है। तो यार देखो कुछ फ़ायदे हैं जो आपको जानना लाजमी है। पहला तो ये है कि क्रेडिबिलिटी आपकी बढ़ जाती है, यानी कि अगर आपकी प्रोफाइल किसी क्लाइंट को या किसी रिक्रूटर को नज़र आती है तो उसके सामने एक वेरीफाइड बैज आता है कि ये बंदा वेरीफाइड है, ये जेन्युइन बंदा है, कोई फेक बंदा नहीं, कोई बोट नहीं या कोई स्कैमर वगैरह नहीं है, क्योंकि आपने अपनी क्रेडिबिलिटी दी है कि आप वेरीफाइड हैं। दूसरी जो चीज़ है वो LinkedIn खुद बताता है कि आपकी प्रोफाइल की विजिबिलिटी बढ़ जाती है, यानी कि आपकी प्रोफाइल ज़्यादा रिक्रूटर्स तक, ज़्यादा ऑडियंस तक शो होगी। कोई अगर सर्च करेगा आपकी हेडलाइन जो है, आपके कीवर्ड्स जो है उनसे सर्च करेगा तो आपकी प्रोफाइल ज़्यादा लोगों तक विजिबल होगी। ये LinkedIn खुद से कहता है कि अगर आप वेरीफाइड बैज लेते हैं तो ये भी आपको फ़ायदा मिलेगा। और तीसरी जो चीज़ है वो ये है कि आपके अकाउंट बैन या सस्पेंड होने के चांसेस कम हो जाते हैं। इन फ्यूचर अगर आप टर्म्स एंड कंडीशंस को वायलेट करते हैं जो कि LinkedIn की हैं तो आपके अकाउंट सस्पेंड या बैन होने के चांसेस वो है कम हो जाएंगे। लेकिन अगर आप ज़्यादा वायलेट करेंगे, आप ज़्यादा उनके टर्म्स एंड कंडीशंस की खिलाफ वर्जी करेंगे तो आपका अकाउंट भले वेरीफाइड हो तब भी सस्पेंड हो सकता है या बैन हो सकता है। तो ये तो थे फ़ायदे। अभी आप ये वेरीफाइड बैज हासिल कैसे कर सकते हैं, वो भी कम्प्लीटली फ्री। तो देखो यार LinkedIn पर वेरीफाइड बैज हासिल करने से पहले आपको ये समझना है कि LinkedIn पर कितने टाइप के वेरीफाइड बैज हैं। तो LinkedIn पर तीन टाइप के वेरीफाइड बैज हैं। पहला एजुकेशनल verification badge, यानी कि अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं या किसी इंस्टीट्यूट में education हासिल कर रहे हैं तो आपके पास अगर उस इंस्टीट्यूट की एजुकेशनल ईमेल है तो आप उसके थ्रू वेरिफिकेशन हासिल कर सकते हैं। लेकिन इसमें मसला ये है कि ये जो LinkedIn लिमिटेड इंस्टीट्यूट को सपोर्ट करता है, जो इंस्टीट्यूट्स माइक्रोसॉफ्ट या LinkedIn लर्निंग के साथ एफिलिएटेड है पार्टनरशिप में, LinkedIn उन्हीं को ही सिर्फ सपोर्ट करता है। तो अगर आप ऐसे किसी इंस्टीट्यूट में हैं तो आप एजुकेशनल verification badge हासिल कर सकते हैं। और दूसरा है workplace verification badge, यानी कि अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और उस कंपनी की आपके पास एक प्रोफेशनल ईमेल है, यानी कि उस कंपनी के डोमेन के साथ जो आपको ईमेल मिल रही है। फ़र्ज़ करें अगर मैं फेसबुक में काम कर रहा हूं तो मेरी ईमेल होगी Imran Wagan at Facebook dot com, या अगर मैं गूगल में काम कर रहा हूं तो Imran Wagan at Google dot com. ऐसी आपकी कंपनी के डोमेन के साथ कोई ईमेल है तो उस ईमेल के थ्रू भी आप वेरिफिकेशन हासिल कर सकते हैं और ये workplace verification badge हासिल कर सकते हैं। और जो तीसरी टाइप है बैज की वो है Identity verification badge, और ये आप इजीली ले सकते हैं और फ्री में ले सकते हैं।
तो इसके लिए आपको क्या करना होता है कि अपनी आइडेंटिटी किसी गवर्नमेंट के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट के थ्रू वेरीफाई करवानी होती है। अभी ये कि ये गवर्नमेंट का कौन सा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तो देखो यार ये डिपेंड करता है आपकी रेजिडेंशियल एड्रेस पर और आपकी लोकेशन पर। अगर आप यूएसए में, कनाडा में या मेक्सिको में, तो आप ड्राइविंग लाइसेंस के थ्रू ये एक्सेप्ट करवा सकते हैं। लेकिन यूरोप की कुछ कंट्रीज़ में रेजिडेंशियल परमिट की ज़रूरत होती है। और आ जाते हैं अभी हमारी कंट्रीज़ जो कि India, Pakistan और Bangladesh हैं, इनमें क्या चाहिए होगा। तो अगर आप India में हैं तो आपको आधार कार्ड की ज़रूरत होगी, लेकिन अगर आप Bangladesh या Pakistan में हैं तो उसके लिए आपको ई पासपोर्ट की ज़रूरत होगी। ये ई पासपोर्ट नॉर्मल पासपोर्ट से थोड़ा अलग होता है। ये एन एफ सी एनेबल्ड यानी कि उस पर एक चिप होती है बनी हुई जिसको स्कैन करना पड़ता है, वो पासपोर्ट आपके पास होना लाजमी है। तो कौन सी कंट्रीज़ पर LinkedIn कौन सा डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट करता है, इस पर LinkedIn ने एक कंप्लीट आर्टिकल बनाया हुआ है जिसकी मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस वीडियो के बाद आप चेक कर सकते हैं कि आपकी कंट्री में कौन सा डॉक्यूमेंट LinkedIn एक्सेप्ट करेगा Identity verification के लिए। तो अभी जानते हैं कि आपको कौन से स्टेप्स फॉलो करने होंगे कि आप ये डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा के Identity verification badge ले सकते हैं। तो यार देखो, इसके लिए आपको अपनी LinkedIn की प्रोफाइल जो है वो 100% कंप्लीट करनी होगी। अपनी पिक्चर, अपनी डिटेल्स, सब कुछ वो आपने लगाना होगा। और दूसरी चीज़ आपने ये करनी होगी कि आपने अपने जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा रहे हैं उसके साथ अपनी LinkedIn profile की डिटेल्स मैच करनी होगी, यानी कि जो आपके डॉक्यूमेंट में डिटेल्स हैं वही आपकी LinkedIn profile पर डिटेल्स होनी चाहिए। और तीसरी चीज़ आपने ये लाजमी वेरिफिकेशन से पहले समझनी है कि LinkedIn खुद से कुछ भी वेरिफिकेशन आइडेंटिटी की नहीं करता, वो किसी थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म को यूज़ करता है। जैसे कि यूएसए, कनाडा में वो क्लियरमी एक प्लेटफॉर्म उनकी सर्विसेज यूज़ करता है, और India में डिजी लॉकर एक प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू वो आधार कार्ड को वेरीफाई करता है। और अगर आप ऐसी कंट्री में जहां पर आपको ई पासपोर्ट की ज़रूरत है, यानी Pakistan, Bangladesh और बहुत सारी कंट्रीज़, तो वहां पर ये परसोना एक प्लेटफॉर्म है, उनकी सर्विसेज यूज़ करता है। तो अभी देखते हैं कि आप किन स्टेप्स को फॉलो करके अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा सकते हैं और ये Verification badge ले सकते हैं। तो जैसे ही आप अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पर एक बैज नज़र आ रहा होगा, एडिट Verification badge, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये मुझसे दो चीज़ें पूछ रहा है। एक तो वर्क प्लेस की वेरिफिकेशन, मैं अपवर्क पर फ्रीलांसर हूँ तो मैं इस चीज़ को वेरीफाई नहीं करवा सकता, तो मैं यहाँ पर verify your identity with persona पर क्लिक करूंगा। तो इसके बाद का जो प्रोसेस है वो मोबाइल पर होगा। तो आपने करना क्या है कि LinkedIn की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और उसमें यही वाला जो अकाउंट है आपने साइन इन कर लेना है। मैं यहाँ पर आ चुका हूँ मोबाइल पर। अगर आपके पास कोई क्यूआर कोड स्कैनर ऐप है तो आपने उससे इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है, नहीं तो मैं यहाँ पर गूगल लेंस का यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ जैसे लेंस पर क्लिक करूँगा तो ये लेंस ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर मैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करूँगा। जैसे ही मैंने इसको स्कैन किया यहाँ पर ये लिंक आ रही है, मैं इस पर क्लिक करूँगा।
जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो ये मुझे LinkedIn की एप्लीकेशन में ले जाएगा। तो जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि आपके पास LinkedIn की एप्लीकेशन और उस पर सेम अकाउंट आपने साइन इन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर LinkedIn की एप्लीकेशन में आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं वेरीफाई विथ पर्सोना पर क्लिक करूँगा तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा। तो यहाँ पर पर्सोना की टर्म्स और प्राइवेसी पॉलिसी आ चुकी है। मैं तो टिक करके यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही मैंने एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू किया तो यहाँ पर ये मुझसे अपनी कंट्री पूछ रहा है, तो मैं इस पर अपनी कंट्री जो कि Pakistan है मैं सेलेक्ट कर लूँगा। तो Pakistan सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर इस पर कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैंने कंटिन्यू पर क्लिक किया तो ये मुझे यहाँ पर ये चीज़ दिखा रहा है कि आपके आईडी पर ये वाला सिंबल होना लाजमी है। तो मैं इसको येस एंड कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा कि मेरे पास ये सिंबल वाली आईडी है। तो मैं यहाँ पर कैमरा पर क्लिक करके अपने आईडी को स्कैन कर लूँगा। यहाँ पर ये थोड़ा टाइम लेगा, ये थोड़ा आपने होल्ड करके रखना है, तो ये इसको एक्सेप्ट करेगा। फिर मैं इसको करूँगा यूज़ दिस पिक्चर। तो ये इसको थोड़ा प्रोसेस करने में टाइम लेगा। उसके बाद आपके सामने इसकी डिटेल्स लेकर आएगा जो कि आपने वेरीफाई करनी है कि अगर वो डिटेल्स करेक्ट हैं तो आपने फिर कंटिन्यू करके नेक्स्ट करना है। जिसके बाद ये आपकी फेस कैमरा ओपन करके आपकी फेस की वेरिफिकेशन करेगा, जो कि आपने अपना फेस का फ्रंट देके फिर राइट साइड मूव करके फिर लेफ्ट साइड मूव करके अपने फेस की वेरिफिकेशन करवानी है। जिसके बाद आपने एग्री एंड कंटिन्यू करना है। उसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेगा और सारी डिटेल्स को प्रोसेस और वेरीफाई करके ये आपको थोड़े ही टाइम में आपको एक मैसेज शो होगा कि आपकी डिटेल्स जो है वो वेरीफाई हो चुकी हैं और आपकी प्रोफाइल पर Verification Badge आ चुका है। तो दोस्तों इसी Verification Badge को हासिल करने के लिए मैंने ई पासपोर्ट की रिक्वेस्ट डाली हुई है, जो कि कुछ दिन में मेरे ख्याल में एक्सेप्ट होकर मेरा ई पासपोर्ट बनकर आ जाएगा। लेकिन इस चीज़ पर मैंने कंप्लीट रिसर्च की तो मैंने सोचा ये चीज़ आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग यही चीज़ फाइंड कर रहे हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए। अगर आपको पासपोर्ट चाहिए तो कौन सा पासपोर्ट चाहिए। हो सकता है आपको नॉर्मल पासपोर्ट बनवा लें, तो आपने यही चीज़ ख्याल रखनी है कि आपने ई पासपोर्ट बनाना है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक ज़रूर कर दो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो और बेल वाले आइकन को लाजमी दबा दो। और अगर आप अपने किसी क्लाइंट की या किसी लीड की LinkedIn profile से ईमेल फाइंड करना चाहते हैं तो इस पर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक ऊपर आपको यहाँ पर नज़र आ रही होगी। आप उस पर क्लिक करके एक कंप्लीट वीडियो देख सकते हैं कि कैसे आप किसी भी LinkedIn profile की ईमेल फाइंड कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.